नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, Ruchi Soya शेयर में एक बहुत बड़ी न्यूज निकल के आ रही है कि आचार्य बालकृष्ण ने दिया MD पद से इस्तीफा। जी हाँ दोस्तों, जो Ruchi Soya industries जो कंपनी है उसके जो MD है मिस्टर आचार्य बालकृष्ण जी ने, उन्होंने जो है अपना इस्तीफा MD पद से दे दिया है। तो इस इस्तीफे से जो है इस शेयर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए अंत तक वीडियो में। और Jk EduTech को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके Jk EduTech को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए कल की डेट में जो है Ruchi Soya का शेयर जो है कुछ इस प्रकार मैं आपके सामने चार्ट रख रहा हूँ। तकरीबन 2.95% यानी तकरीबन 3% की गिरावट जो है कल की डेट में जो है Ruchi Soya के शेयर में देखने को मिली, यानी तकरीबन 3% की गिरावट जो है और Ruchi Soya industries के शेयर में आपको कल की डेट में देखने को मिली। सबसे बड़ी न्यूज़ ये है कि जो आचार्य रामकृष्ण आचार्य बालकृष्ण जी जो हैं उन्होंने MD पद से यानी मैनेजिंग डायरेक्टर पद से जो है Ruchi Soya से अपना इस्तीफा दे दिया है और उनकी जगह जो है राम भरत को जो है 17 दिसंबर 2022 तक जो है अपॉइंटमेंट किया गया है उनको इस कंपनी के पद के लिए। 17 दिसंबर 2022 तक जो है वे इस कंपनी के जो है MD बने रहेंगे राम भरत जी। लेकिन एक गुड न्यूज़ Ruchi Soya के लिए ये है कि Ruchi Soya के जो आचार्य बालकृष्ण जी जो हैं वे अभी भी चेयरमैन का पद संभाले हुए हैं, यानी कि चेयरमैन की कुर्सी अभी भी उनके पास है। आचार्य बालकृष्ण जी ने MD पद से इस्तीफा दे दिया, लेकिन चेयरमैन का जो पोस्ट है उस पर अभी भी वो कायम है। अगर बात की जाए Ruchi Soya के बावन वीक हाई और लो प्राइस की, तो इसका जो बावन वीक का लो प्राइस है वो है सोलह रुपये बीस पैसे, जो सत्ताईस जनवरी 2020 को बना था, और बावन वीक का हाई प्राइस दोस्तों पंद्रह सौ उन्नीस रुपये पैंसठ पैसे, जो छब्बीस जून 2020 को बना था। ठीक है, कल की ट्रेडिंग सेशन में ये शेयर सात सौ उन्नीस रुपये बीस पैसे से ओपन हुआ, सात सौ उन्नीस रुपये बीस पैसे का इसने हाई बनाया और छः सौ तिरासी रुपये पच्चीस पैसे का लो रहा और छः सौ पंचानवे रुपये पंद्रह पैसे पे क्लोज हुआ। देखिए Ruchi Soya का जो शेयर है वो मल्टी ब्लैगर शेयर है। अब सोलह रुपये से सोलह रुपये बीस पैसे से ये शेयर जो है पंद्रह सौ उन्नीस रुपये का हो जाता है विद इन सिक्स मंथ। तो आप सोच सकते हैं कि Ruchi Soya जो है इतना बड़ा उछाल, इतना बड़ा जंप जो है सिर्फ Ruchi Soya में ही आपको देखने को मिल सकता है कि छः महीने में किसी भी स्टॉक का यदि प्राइस सोलह रुपया है तो वो अचानक से पंद्रह सौ हो गया। तो जिसने भी सोलह रुपया पे पैसे इन्वेस्ट किया होगा Ruchi Soya में, उसने तो खूब माल कमाया होगा। लेकिन यदि अब जो है Ruchi Soya का काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है, अब एक से एक जो है इसमें गिरावट और दिक्कतें आ रही हैं, तो अभी आपको Ruchi Soya में बाइंग करने से बचना चाहिए। थोड़ा वेट कीजिए, Ruchi Soya को थोड़ा और नीचे आने दीजिए, तब जाके अपना पोजीशन बनाएं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।